जय हिंद दोस्तों, स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि सेबी ने डीमेट अकाउंट में nominee ऐड करने की जो लास्ट डेट सेट की है वो है 30 सितंबर 2023। ये पहले 31 मार्च 2023 थी, जिसे अभी एक्सटेंड किया गया है। अगर आप इस डेट तक अपने डीमेट अकाउंट में nominee ऐड नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट फ्रीज कर दिया जाएगा और आप अपने डीमेट अकाउंट में कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। तो आज का ये video उन सभी लोगों के लिए है जिनका डीमेट अकाउंट AngelOne पर है। AngelOne पर ऑनलाइन आप कैसे nominee को ऐड कर सकते हैं उसका कंप्लीट प्रोसेस आज के इस video में आपको बताने वाला हूं। तो video को स्किप मत करना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लेना, because मैं ऐसी ही यूजफुल इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए लाते रहता हूं। तो सबसे पहले हम AngelOne के वेब प्लेटफॉर्म को लॉगिन कर लेना है, because ये सर्विस आपको AngelOne के मोबाइल एप्लीकेशन पर नहीं मिलने वाली। आप चाहे तो अपने मोबाइल ब्राउजर में भी इसे लॉगिन कर सकते हैं, बट मैं ये प्रोसेस अपने लैपटॉप पर आप लोगों को बताऊंगा ताकि आप लोग अच्छे से इसे समझ पाएं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमने AngelOne का प्लेटफॉर्म यहाँ पर लॉगिन कर लिया है और यहाँ पर nominee को ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर दिए हुए अकाउंट सेक्शन में आ जाना है। इसके ऊपर हम लोग क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते ही ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको नीचे तरफ आ जाना है एंड then आपको प्रोफाइल का सेक्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। Then आपको यहाँ नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर नीचे में आपको ऑप्शन मिलेगा detail about nominee and more, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने फिर एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर व्यू ऑल कैटेगरीज के अंडर में आपको पहला जो ऑप्शन मिलेगा वो मिलेगा nominee का, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही यहाँ पर फिर से नए पेज पर आप पहुंच जाएंगे। Then यहाँ पर nominee के सेक्शन में आप देख सकते हो नो रिकॉर्ड फॉर nominee यहाँ पर दिया हुआ है। That means आपकी nominee डिटेल्स में कोई भी nominee अभी तक ऐड नहीं की गई है। nominee को ऐड करने के लिए यहाँ पर कुछ कंडीशंस भी दिए हुए हैं, जिसमें नोट वन में दिया हुआ है the total share percentage of all nominee should always be hundred percent. जितना भी आपका जो टोटल शेयर होगा हंड्रेड परसेंट के बेस पर कैटेगराइज होगा। और सेकंड जो पॉइंट दिया हुआ है वो दिया हुआ है maximum three nominee addition are allowed. Maximum आप तीन nominee यहाँ पर ऐड कर सकते हो, उनके बीच में हंड्रेड परसेंट के अकॉर्डिंग आप शेयरिंग कर सकते हो। किसी को आप ट्वेंटी परसेंट दे दिए, किसी को आप फोर्टी परसेंट, किसी को आप फोर्टी परसेंट या thirty three, thirty three, thirty four, ऐसा करके आप डिवाइड कर सकते हो तीन nominee के बीच में। अदरवाइज अगर आपको तीन nominee ऐड नहीं करनी तो आप यहाँ पर सिंगल nominee भी ऐड कर सकते हैं। nominee को ऐड करने के लिए आपको add nominee के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जहां पर आपको फर्स्ट ऑप्शन में nominee नेम डालना है, then आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है nominee की, then आपको nominee का पैन नंबर डालना है एंड then आपको शेयर परसेंटेज डाल देना है। उसके बाद nominee के साथ आपका क्या रिलेशन है वो आपको डालकर सबमिट ई साइन के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करते ही ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा डिजिटल सिग्नेचर वाले पेज पर। ये एनएसडीएल की वेबसाइट पर आपको ले जाएगा। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले ऊपर में एक चेक बॉक्स दिया हुआ है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। एंड देन आपको उस बंदे का यहाँ पर आधार कार्ड नंबर डालना है जिसके नाम से ये डीमेट अकाउंट ओपन हुआ था। एंड देन आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी। वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आपका आधार कार्ड के साथ लिंक है, उस पर जो ओटीपी आएगी आपको उस ओटीपी को यहाँ पर डालकर वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपका जो nominee एडिशन का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और आपके सामने ये रिफ्लेक्ट होके आ जाएगा message, we have received your nominee addition request, our team is reviewing it, it will take up to two days to process the request, we will notify you of any update via email oblique SMS. अगर दो दिन में भी आपका ये nominee अपडेट नहीं होता है तो आप उनको यहाँ पर मेल कर सकते हैं इस मेल एड्रेस पर, या फिर इनको इस नंबर पर कॉल करके इसकी अपडेट ले सकते हैं। तो ये था पूरा का पूरा प्रोसेस कि AngelOne के प्लेटफॉर्म पर आप nominee को कैसे अपडेट कर सकते हैं अपने डीमेट अकाउंट में। AngelOne के साथ साथ मैंने Zerodha, Upstox, Groww, S B I cap securities, Dhan जैसे प्लेटफॉर्म पर भी nominee कैसे अपडेट करना है, कैसे ऐड करना है, उसके ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं, जिन वीडियोस का लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपका अकाउंट उन ब्रोकर के पास भी है आपका डीमेट अकाउंट, तो वो video भी आप चेकआउट कर सकते हैं nominee को ऐड कैसे करना है। तो I hope कि आप लोगों को ये video पसंद आया होगा। video अगर अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।